समय और हिपोक्रेसी की तरह फ्रिंज की भी एक सीमा होती है। नफरत, बेवकूफी और हिंसा वाले माहौल से बचना है तो सबसे पहले काम आपको यह करना होगा कि आपको अपने घर से टीवी न्यूज देखना बंद करना होगा। ना बॉयकॉट जोमैटो, ना boycott Qatar Airways, boycott news channels. Show start होने से पहले टिकट कटाओ, सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन दबाओ। अगर आप मुझे बहुत समय से फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि मैं हमेशा बोलता हूं कि
मेरा तो इतना लाइफ खराब हो गया है, इतना लाइफ खराब हो गया है मेरा।
इसके अलावा मैं ये भी बोलता हूं कि अगर आपको देश की बढ़ती नफरत, बेवकूफी और हिंसा वाले माहौल से बचना है तो सबसे पहले काम आपको यह करना होगा कि आपको अपने घर से टीवी न्यूज देखना बंद करना होगा। मतलब टीवी वाला गोस्वामी छोड़ के यूट्यूब वाला गोस्वामी देखना पड़ेगा। लेकिन क्या करें, टीआरपी बढ़ती जा रही है, कांड तो होना ही था, क्योंकि पब्लिक को भी कलेश और हिंदू मुसलमान देखने में बहुत ही मजा आता है।
तड़प ही ऐसी है ना।
तो भाई हुआ यूं कि Nupur Sharma, हमारे देश की रूलिंग पार्टी की स्पोक्स पर्सन ने एक डिबेट के दौरान Prophet Muhammad पर कुछ आपत्तिजनक टिप्पणी कर दी,
prophet Muhammad ने बोलना शुरू कर दूं मैं?
जिसके बाद Oman, Qatar, Kuwait, Pakistan, Indonesia समेत 15 इस्लामिक देशों ने इस स्टेटमेंट पर आपत्ति जताई है।
क्या कर रहा है यार तू?
सिर्फ यही नहीं, इस एक स्टेटमेंट को लेकर उन्होंने इंडियन प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट करना तक शुरू कर दिया था, जिसके कुछ ही घंटों के अंदर सरकार एकदम से डैमेज कंट्रोल मोड में आ गई। Nupur Sharma और नवीन जिंदल को पार्टी से निकाल दिया और कहा कि यह स्टेटमेंट फ्रिंज एलिमेंट्स ने दिया है, हम नहीं जानते।
हमारा लड़का नहीं है।
स्टेटमेंट के बाद देश विदेश, कॉन्टिनेंट, गैलेक्सी, यूनिवर्स, मेटावर्स, हर जगह हड़कंप मचा हुआ है। स्टेटमेंट के बाद ना सिर्फ Nupur Sharma पे एफआईआर हुई, जगह जगह हिंसा भड़की, उनकी पुलिस सिक्योरिटी बढ़ा दी गई, यहां तक कि हमारे देश की डिप्लोमेटिक रिलेशंस पे तक बात आ गई। मतलब देखो, वो टाइम गया जब शर्मा जी के बच्चे सिर्फ एकेडमिक्स और स्पोर्ट्स में टॉप मारा करते थे। ये न्यू India है भाई, अब वो कलेश भी करेंगे।
हमारी मम्मी को चाहिए फुल इज्जत।
अच्छा देखो, ये तो आप सभी जानते हैं कि ये पहली बार नहीं हुआ है। पिछले कई सालों से जो हमारे टीवी डिबेट्स पे डिस्कशन होते हैं और जो पनवाड़ी की दुकान पे बातें होती हैं, उनमें कोई खास डिफरेंस नहीं रह गया है। बस फर्क इतना है कि यहां पर कैमरा से चीजें रिकॉर्ड होती हैं, लोग थोड़े सज धज के बैठते हैं, थोड़ा बहुत फीमेल पार्टिसिपेशन देखने को मिल जाता है, और पनवाड़ी की दुकान पे तो फिर भी एक पॉइंट पे लोग लड़ लड़ झगड़ के थक जाते हैं, ये लोग जहर उगलते ही रहते हैं।
और मारपीट और असुरक्षा का माहौल बना दिया पूरे देश में।
तो सवाल ये उठता है कि अगर ये हमेशा से हो रहा है तो इस बार ऐसा क्या था कि Gulf कंट्रीज मिलकर अचानक से भड़क गई, और वो सरकार जो यूरोप की नहीं सुनती क्रिटिसिज्म पर, अमेरिका की नहीं सुनती, इस पॉइंट पर एकदम से बैकफुट पर आ गई। तो उसको समझने के लिए आपको एक बात समझनी होगी कि बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। देखो, India और मिडिल ईस्ट कंट्रीज एक दूसरे के बहुत बड़े ट्रेड पार्टनर्स हैं, और हालांकि जो हमारे देश में पिछले कुछ सालों से माहौल चल रहा है उस पर जब तक आपत्ति जताई जाती रही है, लेकिन जो कि साइड बाय साइड बिजनेस भी ग्रो कर रहा था, वहां से इंपोर्ट और एक्सपोर्ट भी ग्रो कर रहे थे, तो किसी को कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा था। लेकिन फिर वही है ना कि समय और हिपोक्रेसी की तरह फ्रिंज की भी एक सीमा होती है। And in this case what was said and the way it was said, it did cross the line. और सरकार ने इतनी जल्दी इस पर कदम इसलिए उठाए क्योंकि जितना धर्म का मामला नहीं है, जितना फ्रीडम ऑफ स्पीच का मामला नहीं है, बल्कि इसका इकोनॉमिक कॉस्ट जो है वो बहुत ज्यादा है। क्योंकि ये बात सरकार को अच्छी तरीके से पता है कि टीवी डिबेट्स के कचड़े के चक्कर में अगर इन्होंने Gulf कंट्रीज को इग्नोर किया तो इकोनॉमिक कॉस्ट इतना होगा कि संबित भाई साहब जीरो भी नहीं गिन पाएंगे उसमें।
संबित भैया पांच ट्रिलियन में कितने जीरो होते हैं बताना, बताओ ना। बताता हूँ। नहीं बताओ ना आज दर्शकों। बताता हूँ, बताता हूँ।
वो अंग्रेजी में कहावत होती है ना, the stakes are too high, क्योंकि ये जो पंद्रह कंट्रीज है ना जिनसे ऑब्जेक्शंस आए हैं, इनसे हमारे देश का अरबों डॉलर का ट्रेड होता है। हमारे देश में जो तेल आता है ज्यादातर Gulf कंट्रीज से आता है, और तो और ऐसे लाखों लाखों इंडियंस हैं जो इन कंट्रीज में बसते हैं जिनसे फॉरेन रेमिटेंसेज आते हैं, और इस सब से हमारी इकोनॉमी चलती है। और अगर आप जियोपॉलिटिकल स्ट्रैटेजी की बात करो तो इंडियन ओशियन में चाइना को डिफीट करने के लिए Gulf कंट्रीज एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर रही हैं। अब देखो, जो Nupur Sharma ने कहा वो पहली बात तो कहा ही नहीं जाना चाहिए था। कोई भी एक अगर सेंसिबल एंकर होता तो वो ऐसी टोनैलिटी को, ऐसी भाषा शैली को पहले ही रोक देता, लेकिन नविका जी ने नहीं रोका क्योंकि that is what makes them special. इनकी जर्नलिज्म और इनसे एक्सपेक्टेशंस दोनों ही लो हैं।
जो कच, जो कचरा आप चुनकर लाइए।
के मुद्दे पर।
इस मामले का एक और पहलू यह भी है कि इसे लोग प्रोफेसर रतन लाल के केस से कंपेयर कर रहे हैं। अब जिसको नहीं पता कि प्रोफेसर रतन लाल का केस क्या था, दरअसल जब हाल ही में शिवलिंग वाला मसला उठा था ज्ञानवापी मस्जिद में, जिसके बाद प्रोफेसर रतन लाल ने एक आपत्तिजनक ट्वीट किया था, जिसके बाद कुछ लोगों की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंची थी, उनका अरेस्ट हुआ था और लोगों ने इनकी फ्रीडम ऑफ स्पीच के खिलाफ ही डिसीजन बताया था। अब जो इस केस में व्हाटअबाउटरी हो रही है वो रतन लाल के केस से कंपेयर करके हो रही है, जो कि लाजमी भी है क्योंकि देखा जाए तो दोनों ब्लास्फेमी के अंडर आते हैं, और अगर वो गलत था तो ये भी गलत है, और अगर वो फ्रीडम ऑफ स्पीच था तो ये फ्रीडम ऑफ स्पीच क्यों नहीं है, ये सवाल पूछा जाना बहुत लाजमी है।
Good question. You are a good question.
But unlike Ratan Lal, Nupur Sharma इस सरकार की स्पोक्स पर्सन, जो उनका स्टांस होता है, जो उनकी बातें होती हैं, वो सरकार का स्टांस माना जाता है। वरना ये तो आप भी जानते हैं कि हर रोज पैनलिस्ट क्या-क्या नहीं बोलते टीवी पर, but as a party representative आपके अंदर वो होनी चाहिए, वो क्या कहते हैं, हेट नहीं, जेसीबी, ईगो भी नहीं, क्या कहते हैं उसको, रिस्पॉन्सिबिलिटी।
मोबाइल में मतलब दे।
लेकिन फिर सोचा जाए तो कुछ टाइम से उसका भी बंटाधार हो रखा है। आप सिर्फ रूलिंग पार्टी के स्पोक्स पर्सन छोड़ दो, कोई भी स्पोक्स पर्सन हो, कोई भी पैनलिस्ट हो, भाषा की मर्यादा खत्म ही कर दी है नेशनल टीवी पर।
पांच सौ रुपए का पान खाता है मौलाना।
And you might find this funny, लेकिन अगर आज आप अपने घर की टीवी देखोगे और उसमें आप इनकी भाषा शैली देखोगे तो आपको फ्रिंज एक कॉम्प्लीमेंट लगेगा। और देखो पूरा गेम ही यही है, अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन जैसे गंभीर मुद्दों के बीच में कोई एक सेंसिटिव टॉपिक उठाना जो धर्म का होगा, फिर दो सरकारी स्पोक्स पर्सन को बुलाना और फिर खुद ही एक स्पोक्स पर्सन बन जाना, फिर दो ट्विटर ट्रोल को बुलाना और उनको एक्सपर्ट बनाना, और फिर दो ऑपोजिशन के स्पोक्स पर्सन को बुलाना और उनको पंचिंग बैग बनाना, और आगे आपको पता ही है क्या होता है।
jama masjid
हमने जो समझा है।
और ये जो आपको आते जाते मौलाना दिखेंगे ना एट टाइम्स टीवी डिबेट्स पर, ये दूध के तो छोड़ो छाछ के धुले भी नहीं होते। इनका काम ही होता है आना, बकवास करना और एट टाइम्स ऐसी बातें बोलना जिससे हिंदू साइड की जो भावनाएं हैं उस पर ठेस पहुंचे और थोड़ी नफरत बैलेंस आउट हो सके।
श्री राम श्री कृष्णा रहते जानवर पत्थर मूर्ति की पूजा नहीं होने दे। हिंदू राष्ट्र राम राज्य लाते, एक अल्लाह की इबादत वाला।
ना ये मसला खत्म ही नहीं हो सकता बिना इसमें एंकर्स की भूमिका को डिस्कस किए हुए, क्योंकि भाई हद हो गई है इन लोगों की वजह से हमारे पूरे देश को शर्मसार होना पड़ा है। मतलब इससे अच्छा तो गुल्लू है यार, वो कम से कम अपनी बेइज्जती करवाता है, देश भर की नहीं। मतलब ये लोग क्या नहीं कर रहे हैं आजकल, पेंडेमिक में नफरत फैला रहे हैं, वॉर रिपोर्टिंग में नचबलिए कर रहे हैं, नशे में एंकरिंग कर रहे हैं, और ये ये ऑल्ट बालाजी क्यों लगा, अच्छा ये रिपब्लिक है। नाउ इट्स हाई टाइम कि इन लोगों से भी अकाउंटेबिलिटी मांगी जाए, क्योंकि भले ही नाच दूसरे रहे हो लेकिन गाना और डांस फ्लोर इन्हीं का है। और ऐसा नहीं है कि इन लोगों को चिताया नहीं गया, सरकारी एजेंसीज ने टाइम एंड अगेन, हालांकि थोड़े से माइल्ड टोन में, लेकिन इन लोगों को बोला है कि इनका कंटेंट प्रॉब्लमेटिक है। और अगर आपको अभी भी विश्वास नहीं हो रहा तो किसी भी न्यूज एंकर का आप यूट्यूब सर्च बटन पर जाके नाम सर्च कर लो और जो लिस्ट आएगी उसमें से डिबेट के टॉपिक्स देख लो, दूध का दूध मिल्कशेक का मिल्कशेक हो जाएगा। और इनफैक्ट अभी जब रुपया अपने सबसे लो पे है, इन्फ्लेशन हाई है, अनएम्प्लॉयमेंट हाई है, और अभी एनवायरमेंट इंडेक्स में हमारा देश 180 में से सबसे निचले स्थान पर आया है, ये लोग अभी भी 150 ऐसे डिबेट का सर्वे किया गया तब पता चला कि ये उसमें से भी लगभग 90% में सिर्फ हिंदू मुसलमान की बातें कर रहे थे। खैर, इस वीडियो के रिकॉर्ड करने तक जिस एंकर के डिबेट में यह घटना हुई, उस एंकर के खिलाफ ना तो टीवी चैनल ने और ना ही सरकार ने उस टीवी चैनल के खिलाफ कोई भी एक्शन लिया है। देखो, बहुत कॉमन सी बात है, आप आज सड़क पर निकल जाओ और अलग-अलग तबके के लोगों से बात करो, आपको पता चलेगा कि वो लोग जो ज्यादा रिलीजियसली पोलराइज लगते हैं, जिनके रिलीजियस व्यूज जो होते हैं वो बहुत एक्सट्रीम होते हैं, जिनको जो आप कहते हो ब्रेन वॉश्ड है, उनसे अगर आप बात करोगे तो आपको पता चलेगा कि वो इंसान बुरा नहीं है, बस उसका जो कंटेंट कंजम्पशन है वो प्रॉब्लमेटिक है। वो दिन भर का काम करने के बाद जब घर पे रात को जाता है तो टीवी ऑन करता है तो उसको दूसरा गोस्वामी का चैनल मिलता है देखने को, फिर वो दूसरा करता है तो उसको एक और नमूना मिलता है। और ज्यादातर न्यूज चैनल ये हिंदू मुस्लिम के टॉपिक्स लेकर देशवासियों को ब्रेन वॉश कर रहे हैं। अगर आपको कभी भी मास कम्युनिकेशन पढ़ने का सौभाग्य प्राप्त हो तो आपको एक कॉन्सेप्ट पढ़ने को मिलेगा जिसको कहते हैं हाइपोडेमिक नीडल थ्योरी, जिसके अकॉर्डिंग लोगों का कंटेंट कंजम्पशन न्यूज में ऐसा होता है कि जो एंकर का व्यू पॉइंट होता है वो उनका ओपिनियन बन जाता है। और ऐसा ही अगर बहुत लंबे समय तक होगा तो लोगों में एक बिहेवियरल चेंज आता है और एक ब्रेन वॉशिंग होती है। और इससे लड़ना है तो एक ही ऑप्शन है, ना बॉयकॉट जोमैटो ना boycott Qatar Airways, boycott news channels. क्योंकि लेट्स बी ऑनेस्ट, न्यूज तो वैसे भी नहीं है वहां पर। और अगर आपको न्यूज चाहिए तो संडे को मिलो मेरे साथ संडे शो में, सारी न्यूज की बात बताऊंगा एंटरटेनमेंट के साथ, ठीक है? तब तक के लिए सब्सक्राइब कर देना।